हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 3 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बुजुर्गों के लिए संपत्ति वापस से संबंधित कौन सा राज्य नया कानून लाने जा रहा है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है केरल, सी है गोवा और डी है हरियाणा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Uttar Pradesh. बुजुर्गों के हितों के लिए उत्तर प्रदेश की योगी सरकार नया कानून लाने जा रही है। अब बुजुर्ग अपने बच्चों या उत्तराधिकारियों द्वारा सेवा न किए जाने पर उन्हें दी गई संपत्तियों को वापस ले सकेंगे। आयोग के अनुसार यदि बुजुर्ग ने किसी अपने अथवा करीबी को अपनी संपत्ति दान अथवा तोहफे में दी है और उसके बाद संपत्ति पर काबिज संबंधित व्यक्ति उसकी सेवा नहीं कर रहे हैं तो बुजुर्ग इसकी अधिकारियों से शिकायत करेगा। इसके तहत बुजुर्ग की शिकायत पर तोहफे में दी गई संपत्ति का बैनामा अथवा दान पत्र निरस्त हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश की जो योगी सरकार है वो बुजुर्गों के हितों के लिए एक नया कानून लाने जा रही है। और इसके तहत होगा क्या कि कोई भी बुजुर्ग होगा, उसने अगर अपने बच्चों को या अपने करीबी को कोई भी संपत्ति दान अथवा तोहफे में दी है और उसके बाद अगर वो व्यक्ति उसकी सेवा नहीं कर रहे हैं तो बुजुर्ग इसकी शिकायत करके उस संपत्ति को वापस ले सकेंगे। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश सरकार जो है ऐसा नया कानून लाने जा रहा है। अब दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं जो कि लगातार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। उत्तर प्रदेश का पुराना नाम क्या है? तो संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश का पुराना नाम है और इसे यूनाइटेड प्रोविंस भी कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा सीटों की संख्या है वो है 404 और विधान परिषद की सीटों की संख्या है 100 यानी 100। उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां कौन-कौन सी हैं? तो बुक्सा, थारू, राजी, जौनसारी, ये उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां हैं। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां कौन-कौन सी हैं? तो गंगा, यमुना, गोमती, चंबल, सोन और घाघरा, ये उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां हैं। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश का प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य, ये उत्तर प्रदेश का प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य है। और उत्तर प्रदेश का प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, ये उत्तर प्रदेश का प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य क्या है?
तो कथक उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है और ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। उत्तर प्रदेश के जो लोक नृत्य हैं वो कौन-कौन से हैं? तो रासलीला है, रामलीला, ख्याल नृत्य, नौटंकी, स्वांग नृत्य और चरकुला, ये उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य हैं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें उत्तर प्रदेश से रिलेटेड आपको अच्छे से ध्यान रखनी है और ये लगातार एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, यूपी के गोला गोकर्णनाथ में विश्व का सबसे लंबा काव्य महोत्सव का रिकॉर्ड बनेगा। यह काव्य महोत्सव कितने घंटे चलेगा? ऑप्शन नंबर ए है 105, बी है 110, सी है 121 और डी है 125। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 121 घंटे। छोटी काशी के नाम से जानी जाने वाली जिले की तहसील गोला में 2 अप्रैल से 7 अप्रैल तक एक गेस्ट हाउस में 121 घंटे का काव्य महोत्सव कपिलस फाउंडेशन की ओर से किया जाएगा। यह अब तक का सबसे लंबा कवि सम्मेलन एवं मुशायरा होगा। आयोजक यतीश शुक्ला ने बताया कि अब तक के सबसे लंबा कवि सम्मेलन या मुशायरे का रिकॉर्ड चौंसठ घंटे का है और कहाँ का है वो? पाकिस्तान का है। अब यह रिकॉर्ड 121 घंटे के साथ गोला में तोड़ा जाएगा। यह सारा record Limca book, golden book तथा गिनीज बुक समेत सभी में दर्ज है। कार्यक्रम की शुरुआत 2 अप्रैल से होगी जो कि 7 अप्रैल तक चलेगी। दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना है कि अभी तक जो सबसे लंबे काव्य महोत्सव का रिकॉर्ड था वो किसके नाम था? तो पाकिस्तान के नाम था, चौंसठ घंटे का ये रिकॉर्ड। लेकिन अब इस रिकॉर्ड को उत्तर प्रदेश के गोला तहसील में इसे तोड़ा जाएगा, गोला गोकर्णनाथ में, और ये जो रिकॉर्ड है वो 121 घंटे का होगा। और ये जो काव्य महोत्सव है इसका आयोजन 2 अप्रैल से शुरू होगा और ये 7 अप्रैल तक चलेगा, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, यूपी में किस जानवर में एक नए वायरस पाए जाने के कारण उसे दफनाया गया है? ऑप्शन नंबर ए है कुत्ता, बी है घोड़ा, सी है भेड़ और डी है गाय। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी घोड़ा। कोरोना वायरस ने जहां पूरे विश्व में कोहराम मचा रखा है, वहीं गोंडा के करनैलगंज तहसील क्षेत्र में एक घोड़े में बरखोडिया मेलियाई नामक वायरस पाए जाने से हड़कंप मच गया है। चिकित्सकों द्वारा वायरस की पुष्टि होते ही उसे जहर का इंजेक्शन देकर दफन कर दिया है। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के गोंडा में करनैलगंज तहसील क्षेत्र में एक नया वायरस जो है वो घोड़े में पाया गया है। उस वायरस का नाम क्या है तो ध्यान रखना है, बरखोडिया मेलियाई नामक वायरस जो है वो पाया गया है। और ये वायरस की जैसे ही पुष्टि हुई तो चिकित्सकों ने उस घोड़े को जहर का इंजेक्शन देकर के उसे दफन कर दिया है। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि गोंडा में ये नया वायरस पाया गया है। अब दोस्तों गोंडा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों गोंडा में एक प्रमुख मंदिर है, कौन सा? पाटेश्वरी देवी का मंदिर। ये बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है और ये इसकी स्थापना किसने की थी? तो महाराजा विक्रमादित्य ने इसकी स्थापना की थी। गोंडा की अगर प्रमुख नदियाँ देखें तो सरयू है, टंडा, मानवर, बिसुही और घाघरा, ये गोंडा की प्रमुख नदियाँ हैं। और गोंडा का प्रमुख मेला या महोत्सव कौन सा है? तो देवी पाटन मेला, ये गोंडा का प्रमुख मेला या महोत्सव है। और गोंडा में एक अभ्यारण्य है, कौन सा है? तो सुहेल वन्यजीव विहार, ये गोंडा में है। तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो ये सारी चीज़ें गोंडा से रिलेटेड आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, 2021 में गुड फ्राइडे कब मनाया गया? ऑप्शन नंबर ए है 1 अप्रैल, बी है 2 अप्रैल, सी है 3 अप्रैल और डी है 4 अप्रैल। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 2 अप्रैल। 2 अप्रैल 2021 को गुड फ्राइडे मनाया गया। यह ईसा मसीह के सूली पर चढ़ने के दिन को याद करता है। इस दिन ईसा मसीह ने अपने जीवन को सभी के लिए प्रेम करते हुए और मानवता के पापों के लिए बलिदान करते हुए बलिदान किया था। यह दिन ईसाइयों के लिए उपवास की 40 दिनों की अवधि के अंत को भी दर्शाता है, जिसे लेंट कहा जाता है। और ये जो लेंट महोत्सव है या ये जो लेंट त्यौहार है ईसाइयों का, ये 3 अप्रैल को है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि 2 अप्रैल को गुड फ्राइडे मनाया गया। और गुड फ्राइडे क्यों मनाया जाता है? तो ईसा मसीह के सूली पर चढ़ने के दिन को याद करता है, यानी इसी दिन ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था। और दोस्तों ये जो गुड फ्राइडे है, इसी दिन ये 40 दिन का इनका उपवास होता है ईसाइयों का, उनके अंत को भी ये दर्शाता है, यानी कि अंतिम दिन होता है उनके उपवास का। और उस उपवास को क्या कहा जाता है? तो लेंट उस उपवास को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार हवा से बिजली पैदा करने की क्षमता 2020 में कितने प्रतिशत बढ़ गई? ऑप्शन नंबर ए है सैंतीस प्रतिशत, बी है पैंतालीस प्रतिशत, सी है तिरपन प्रतिशत और डी है इकहत्तर प्रतिशत। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी तिरपन प्रतिशत।
ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार हवा से बिजली पैदा करने की क्षमता 2020 में तिरपन प्रतिशत बढ़ गई है। 2020 में कुल तिरानवे गीगावाट क्षमता स्थापित की गई। दुनिया को प्रतिवर्ष न्यूनतम 180 गीगावाट स्थापित करने की आवश्यकता है, जिसका अर्थ तीन गुना तेज विकास है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई और इसके अनुसार हवा से बिजली पैदा करने की क्षमता 2020 में तिरपन प्रतिशत बढ़ गई। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने एक हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित की है जिसका वजन 9 किलो का है और भारतीय सेना की गुणात्मक आवश्यकताओं को पूरा करती है? ऑप्शन नंबर ए है डीआरडीओ, बी है इसरो, सी है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स और डी है आईआईटी कानपुर। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A DRDO. DRDO ने एक हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित की है जिसका वजन 9 किलो है और यह भारतीय सेना की गुणात्मक आवश्यकताओं को पूरा करता है। डीआरडीओ की प्रयोगशालाओं में से एक रक्षा सामग्री और भंडार अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान ने इस जैकेट को विकसित किया है। चंडीगढ़ में टर्मिनल बैलिस्टिक रिसर्च लैब में इसका परीक्षण किया गया और इसने प्रासंगिक मानकों को पूरा किया। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि ये हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट को किसने विकसित किया है, तो डीआरडीओ ने विकसित किया है। और डीआरडीओ की जो रक्षा सामग्री और भंडार अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान है, इसने इस जैकेट को बनाया है। और इस जैकेट का वजन कितना है, तो 9 किलो इस जैकेट का वजन है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब डीआरडीओ ने बनाया है तो डीआरडीओ के बारे में जानते हैं। डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है, तो defence research and development organisation DRDO का फुल फॉर्म होता है। और दोस्तों डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी, तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ अट्ठावन को डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। और डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो न्यू दिल्ली में डीआरडीओ का हेडक्वार्टर है। तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है मध्य प्रदेश, सी है गुजरात, सॉरी सी है राजस्थान और डी है गुजरात। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Rajasthan. Rajasthan सरकार चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है जहां हर परिवार को सालाना पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा मिलेगा। इस स्वास्थ्य बीमा कवर में विभिन्न बीमारियों के इलाज के पंद्रह पैकेज और प्रोसीजर शामिल किए गए हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि राजस्थान जो राज्य है वहाँ पर चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा देने वाला ये देश का पहला राज्य बन गया है। अब यहाँ पर राजस्थान की बात है तो राजस्थान के बारे में जानते हैं। ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल है जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत और राजस्थान के गवर्नर हैं कलराज मिश्रा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रहा बैकाल जीवीडी क्या है? ऑप्शन नंबर ए है टेलीस्कोप, बी है विषाणु, सी है गैलेक्सी और डी है तारा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए टेलीस्कोप। हाल ही में रूसी वैज्ञानिकों ने बैकाल जीवीडी टेलीस्कोप लॉन्च किया है। यह एक अंडर वाटर न्यूट्रिनो टेलीस्कोप है। यह टेलीस्कोप बैकाल झील में लगाया गया है। बैकाल झील साइबेरिया में स्थित दुनिया की सबसे गहरी झील है। इस टेलीस्कोप का निर्माण 2016 में शुरू किया गया था और इसका मकसद न्यूट्री मल्टीफ्लिक्स का अध्ययन करना है। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो बैकाल जीवीडी है ये क्या है, ये एक टेलीस्कोप है और इसे रूस ने लॉन्च किया है और ये एक अंडर वाटर न्यूट्रिनो टेलीस्कोप है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और इसे कहाँ पर स्थापित किया गया है, तो बैकाल झील साइबेरिया में इसे स्थित किया गया है। और दोस्तों ये जो बैकाल झील है ये दुनिया की सबसे गहरी झील है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, पंजाब में महिलाएं 1 अप्रैल 2021 से सरकार द्वारा संचालित बसों में मुफ्त यात्रा कर सकती हैं। इस योजना से राज्य की कितनी महिलाओं को लाभ मिलेगा? ऑप्शन नंबर ए है एक दशमलव इकतीस करोड़, बी है एक दशमलव जीरो दो करोड़, सी है एक दशमलव नौ आठ करोड़ और डी है दो दशमलव तीन एक करोड़। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए एक दशमलव तीन एक करोड़। पंजाब में महिलाएं 1 अप्रैल 2021 से सरकार द्वारा संचालित बसों से मुफ्त यात्रा कर सकती हैं। राज्य मंत्रिमंडल ने राज्य में एक दशमलव तीन एक करोड़ से अधिक महिलाओं या लड़कियों को लाभान्वित करने वाली योजना को मंजूरी दे दी है। तो आपको ध्यान रखना है कि पंजाब में 1 अप्रैल से सरकार द्वारा जो बसें चलाई जाएंगी उसमें महिलाएं और जो लड़कियां हैं वो मुफ्त में यात्रा कर सकती हैं। और इस योजना के तहत कितनी महिलाओं को इसमें लाभ मिलेगा, तो एक दशमलव इकतीस करोड़ महिलाओं को इसके तहत लाभ मिलेगा। तो आपको ध्यान में रखना है कि पंजाब सरकार ने ये बसें चलाई हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रहा बांधवगढ़ नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तराखंड, बी है मध्य प्रदेश, सी है उत्तर प्रदेश और डी है केरल। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Madhya Pradesh.
बांधवगढ़ नेशनल पार्क में लगी आग पर काबू पा लिया गया है। दोस्तों ये जो बांधवगढ़ नेशनल पार्क है ये मध्य प्रदेश में स्थित है और ये अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आग लग गई थी, तो काफ़ी ज़्यादा आग यहाँ पर थी, तो उस पर जो है अब काबू पा लिया गया है। अभी शुरुआती दौर पर इस आग से किसी भी जानवर के मरने की खबर नहीं मिली है। बांधवगढ़ नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के उमरिया जिला विंध्य पहाड़ी में स्थित है। 1968 में इसे नेशनल पार्क घोषित किया गया था। यह रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। बांधवगढ़ में बाघों की जनसंख्या का घनत्व देश में सबसे अधिक माना जाता है। तो ये बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो है ये कहाँ पर है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश में स्थित है। और ये जो बांधवगढ़ नेशनल पार्क है इसे नेशनल पार्क कब घोषित किया गया था, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो 1968 में इसे नेशनल पार्क घोषित किया गया था, तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और दोस्तों बाघों की जनसंख्या का घनत्व देश में सबसे अधिक कहाँ पर है, तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क में सबसे अधिक बाघों का जनसंख्या घनत्व है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये थे 3 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं पिछले वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो यह है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, निम्नलिखित में से किसे सरस्वती सम्मान 2020 के लिए चुना गया है? इसका जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर सी था, डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब दिए। और मैं फिर से कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, इक्यावनवें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है इरफान खान, बी है रजनीकांत, सी है अमिताभ बच्चन और डी है धर्मेंद्र। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.